Hello friends, welcome to my study sheet of physical education channel. दोस्तों, मैं आपके लिए बेस्ट क्वेश्चनों का सीरीज लेके आई हूँ, जिसका प्रैक्टिस करके आप जितने भी अभी तक नोट्स एंड थ्योरी सेशन पढ़े हैं उसका जांच कर सकते हैं। तो अपना स्कोर चेक करने के लिए वीडियो पूरा देखिए। एंड यदि आप physical education के किसी भी कंपटीशन एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे वह UPTGTPGT हो, UPLTGREAD हो, MPTET हो, अदर स्टेट के TGT PGT हो, सभी के लिए मेरे चैनल पे थ्योरी सेशन टॉपिक वाइज दिया गया है और chapter wise MCQs, previous year questions, one liner questions, सभी प्रकार के वीडियोज हैं। चैनल के Playlist में जाकर के सभी चीज़ें आप देख सकते हैं। और मैं दोस्तों ये सेट बी का अभ्यास 2 है, इस तरह के 16-17 सेट हैं, जिसमें से हर एक सेट में 10 से 12 अभ्यास हैं, 3 से 4-5 हजार क्वेश्चंस हैं। दोस्तों डेली बेसिस पे आप इसका प्रैक्टिस कीजिए। तो देर न करते हुए चलते हैं आज के क्वेश्चन की तरफ, अपना स्कोर चेक कीजिए। तो दोस्तों क्वेश्चन है, अगर एक कक्षा के बच्चों को ऊंचाई के आधार पर क्रमवार खड़ा कर दिया जाए तो सबसे मध्य में आने वाला बच्चा उस कक्षा का क्या कहलाएगा? तो दोस्तों मध्य ज्ञात करने के लिए माध्यिका का प्रयोग किया जाता है, तो इसमें माध्यिका यानी मीडियन कहलाएगा। जैसे दोस्तों आप 1 2 3 4 5 6 7 8 9 बच्चे हैं, ठीक है, कितने बच्चे हैं? 9 बच्चे हैं। तो इसमें माध्यिका कौन कहलाएगा? दोनों तरफ समान समान अंक होंगे और जो बीच में रहेगा वो माध्यिका होगा। तो यहाँ पे दोनों तरफ 4 कर दीजिए, दोनों तरफ 4, बीच में क्या बचा हमारा 5। ये जो 5 है ये माध्यिका हो जाएगा। और माध्य में आपका मीड में औसत निकाला जाता है, माध्यिका में विचलन बीच का निकाला जाता है, मध्य मान निकाला जाता है, मध्य का मान निकाला जाता है माध्यिका में, यानी कि मीडियन बोलते हैं इसको इंग्लिश में। और बहुलक को मोड बोला जाता है। और बहुलक में ये देखा जाता है कि कौन सा संख्या सबसे ज्यादा बार आया है। नेक्स्ट है आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी किसे कहते हैं? फ्रीक्वेंसी यानी आवृत्ति यानी उसकी दोहराव। तो आवृत्ति यानी फ्रीक्वेंसी किसे कहते हैं दोस्तों? प्राप्तांकों की संख्या को, ठीक है, प्राप्तांकों की संख्या को।
नेक्स्ट है, काइनेसिस शब्द का क्या अर्थ है? दोस्तों काइनेसिस शब्द का अर्थ है यहाँ पे गति करना। क्या है? गति करना। जैसे किनेसियोलॉजी है, किनेसिस प्लस लॉजी से मिलकर बना है, तो किनेसिस का वहां पे अर्थ होगा गति, लॉजी का अर्थ हो गया विज्ञान। तो किनेसियोलॉजी गति का विज्ञान, यहाँ काइनेसिस का अर्थ होगा गति करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से न्यूटन के तीसरे नियम का उदाहरण कौन सा है? तो दोस्तों यहाँ पे न्यूटन के तीसरे नियम का उदाहरण हो जाएगा अभिकेंद्रीय बल व अपकेंद्रीय बल। कैसे होगा? अभिकेंद्रीय बल को हम कहते हैं सेंट्रीपिटल बल और अपकेंद्रीय बल को कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल बल। यानी अभिकेंद्रीय बल जो होता है अंदर की तरफ लगता है और अपकेंद्रीय बल जो सेंट्रीफ्यूगल बल होता है वो बाहर की तरफ लगता है। तो इसे न्यूटन का तृतीय नियम भी कहते हैं। जैसे कि न्यूटन का तृतीय नियम, न्यूटन ने तीन नियम दिया है। पहला नियम जड़त्व का नियम, दूसरा नियम त्वरण या संवेग का नियम और तीसरा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तो तीसरे नियम क्रिया प्रतिक्रिया का नियम को हम law of action reaction, counter force law या लॉ ऑफ रेसिप्रोकल एक्शन या सेंट्रीफ्यूगल या सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी कहते हैं। तीसरे नियम के अनुसार कि किसी वस्तु पर जितना बल लगाया जाता है उतना ही बल वस्तु हम पर भी लगाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से जोड़ों की गति में ग्लाइडिंग गति कौन सी कहलाएगी? तो आपका पहला दिया है एक हड्डी का दूसरी हड्डी से दूर जाना। तो दोस्तों एक हड्डी का दूसरी हड्डी से दूर जाना एबडक्शन कहलाता है। तो यहाँ क्या पूछा है, ग्लाइडिंग गति कौन कहलाएगी? तो पहला हड्डी का एक हड्डी से दूर जाना क्या कहलाएगा? एबडक्शन कहलाएगा। एंड दूसरा ऑप्शन दिया है कि एक हड्डी का दूसरी हड्डी से फिसलना, ठीक है, एक हड्डी का दूसरी हड्डी पे फिसलना ही आपका ग्लाइडिंग ज्वाइंट कहलाता है। यहाँ ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। जैसे हमारा कलाई का जोड़ यानी टार्सस और कार्पस, टखने का जोड़ कार्पस, ये दोनों आपका ग्लाइडिंग ज्वाइंट में आता है। नेक्स्ट, गति विज्ञान का पितामह किसे कहा जाता है? तो दोस्तों गति विज्ञान किनेसियोलॉजी का पितामह अरस्तु को कहा जाता है।
नेक्स्ट है, खिलाड़ी दौड़ते समय अपने शरीर को आगे की तरफ झुकाकर दौड़ता है, तो क्यों दौड़ता है दोस्तों? यह केंद्रीय गुरुत्वाकर्षण के कारण, सेंट्रल ऑफ ग्रेविटी के कारण दौड़ता है, जिससे संतुलन बना रहता है और गिरता नहीं है। नेक्स्ट, मांसपेशी तथा मांसपेशियों के समूह की उस क्षमता को क्या कहते हैं जो किसी कार्य या अभ्यास को लंबे समय तक थकान की स्थिति में भी करती है? सही ऑप्शन आपने टिक कर दिया होगा। लंबे समय की जहाँ पे क्रिया करने की बात आए और थकान जहाँ पे दिख जाए वहां तो समझ ही लीजिएगा कि वो एंड्योरेंस की बात कर रहा है, सहनशीलता की बात कर रहा है, प्लस लंबे समय, तो लंबे समय तक थकान की स्थिति में कार्य करने को हम कहते हैं सहनशीलता, एंड्योरेंस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोड़, लिगामेंट तथा मांसपेशियों की वह क्षमता जो किसी क्रिया या अभ्यास को लंबे प्रसार तक करने में सहायक हो, क्या कहलाती है? तो दोस्तों यह कहलाती है लचकता यानी फ्लेक्सिबिलिटी, लचकता यानी फ्लेक्सिबिलिटी। नेक्स्ट है, भार प्रशिक्षण से क्या विकसित किया जाता है? तो दोस्तों भार प्रशिक्षण से स्ट्रेंथ यानी कि शक्ति को विकसित किया जाता है, स्ट्रेंथ यानी शक्ति को विकसित किया जाता है। दोस्तों इसमें ऑप्शन में यदि शक्ति नहीं देता तो मांसपेशीय बल आपका सही हो जाता, तो यहाँ पे शक्ति या मांसपेशीय बल दोनों दिया है तो यहाँ पे शक्ति सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, पेट की मांसपेशियों की ताकत विकसित करनी हो तो निम्न में से कौन सा अभ्यास करना चाहिए? तो दोस्तों पेट की मांसपेशियों की ताकत को डेवलप करने के लिए सिटअप्स किया जाता है। क्या किया जाता है? सिटअप किया जाता है। जैसा कि एक क्वेश्चन और पूछता है कि सिटअप किस प्रकार के उत्तोलक के अंतर्गत आता है, तो सीटअप जो है तृतीय प्रकार के उत्तोलक के अंतर्गत आता है, क्योंकि तृतीय प्रकार के उत्तोलक में F यानी कि जो फोर्स है वह होता है बीच में, तो यानी फोर्स बीच में होता है तृतीय प्रकार के उत्तोलक में। तो जब हम सिटअप करते हैं तो हमारा जो फोर्स होता है सीधे पेट पर पड़ता है, ठीक है, तो बीच में पड़ता है, तो सिटअप जो है तृतीय प्रकार के उत्तोलक में आता है।
नेक्स्ट है दोस्तों कि तंत्रिका तंत्र को मांसपेशियों से तालमेल बनाए रखने एवं विकसित करने के लिए विद्यालयों में किस खेल के मैदान को अनिवार्य रूप से खिलाने के लिए बनाया जाता है? तो दोस्तों तंत्रिका तंत्र के तालमेल बैठाने के लिए, कोऑर्डिनेशन के डेवलप करने के लिए, सभी अंगों का प्रयोग करने के लिए, समायोजन करने के लिए विद्यालयों में किस खेल को अनिवार्य रूप से बनाया गया है? तो बास्केटबॉल। किसको? बास्केटबॉल को, क्योंकि बास्केटबॉल एक ऐसा गेम है कि इसमें चारों तरफ से समायोजन करना पड़ता है, तालमेल बैठाना पड़ता है। नेक्स्ट है, चिकित्सा शास्त्र का पितामह किसे कहा जाता है? तो दोस्तों चिकित्सा शास्त्र के पितामह हिप्पोक्रेटस हैं। चिकित्सा शास्त्र के पितामह कौन है? हिप्पोक्रेटस हैं। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि चिकित्सा शास्त्र के पितामह हिप्पोक्रेटस हैं, लेकिन खेल चिकित्सा शास्त्र के पितामह कुछ देगा तो खेल चिकित्सा शास्त्र के पितामह हैं डॉक्टर जेसी कर्नेडी। कौन है? डॉक्टर जेसी कर्नेडी खेल चिकित्सा शास्त्र के पितामह हैं। नेक्स्ट दोस्तों, वाडा का पूरा नाम क्या है? तो वाडा का पूरा नाम है वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी। क्या है? World anti doping agency. इसकी स्थापना 10 नवंबर 1999 में स्विट्जरलैंड के लुसेन शहर में किया गया। इसका मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर जो है कनाडा मॉन्ट्रियल शहर में है। इसके वर्तमान अध्यक्ष है विटोल्ड बांका। वहीं पे आपको नाडा पूछ देगा, नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी की स्थापना कब हुई? तो 24 नवंबर 2005 जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम नई दिल्ली में हुआ। उसका मुख्यालय नई दिल्ली है। तो वाडा क्या करता है? विश्व स्तर पर जो ओलंपिक आयोजन होता है तो खिलाड़ियों की डोपिंग को चेक करता है कि या डोपिंग पॉजिटिव है या नेगेटिव। कोई खिलाड़ी डोपिंग यानी प्रतिबंधित दवाओं का प्रयोग करके तो अपने खेल क्रिया को, परफॉर्मेंस को तो नहीं बढ़ाता है। जैसे कि आप देखते होंगे कि कोई खिलाड़ी स्वर्ण पदक जीत गया या रजत पदक जीत गया, तो अगर पदक जीतने के बाद, पदक मिलने के बाद भी उसको चेक किया जाता है और डोपिंग पॉजिटिव पाया जाता है तो उसका पदक भी वापस कर दिया जाता है। ठीक है, तो विश्व स्तर पर वाडा है और नेशनल स्तर हमारे भारतीय स्तर पर है नाडा।
नेक्स्ट है, अगर किसी प्राप्तांक की आवृत्ति 11 हो तो आवृत्ति तालिका में टैली मार्क कैसे दर्शाएंगे? तो टैली मार्क दर्शाने के लिए दोस्तों, जैसे आवृत्ति कितना है, 11 है, आवृत्ति कितना है, 11 है, तो टैली मार्क कैसे दर्शाएंगे? यहाँ पे आपका ऑप्शन हो जाएगा, टैली मार्क दर्शाएंगे। अब 11 है तो टैली मार्क हम दर्शाएंगे 1 2 3 4, जहां ही 4 होगा, 4 के बाद आपको उसी पर एक और लाइन क्रॉस करना है पांचवा, तो कितना हो गया 5, फिर 6 7 8 9, 4 हो गया, इस पर एक और डालेंगे 10 हो गया, फिर 1 11, यानी कि आपको कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, आपका ग वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगर किसी प्राप्तांक की आवृत्ति 11 हो तो आवृत्ति तालिका में टैली मार्क कैसे दर्शाएंगे, तो इस तरह से। एक बार और एग्जांपल देते हैं जिससे आपको इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आएगा तो नहीं फंसेंगे। जैसे कि दोस्तों, जैसे कि अगर आवृत्ति मार्क आता है 5, कितना आता है, आवृत्ति मार्क आता है कितना, 5। इसके लिए हम टैली मार्क क्या लगाएंगे, तो इसके लिए हम टैली मार्क क्या लगाएंगे, इसके लिए लगाएंगे 1 2 3 4, 4 होते ही आपको उसी पर एक तिरछा काट देना है, तो 5 हो गया, तो ये आपका हो जाएगा। अगर हम 6 कहेंगे तो एक और यहाँ पे बढ़ जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है कि पूर्ण धनात्मक सहसंबंध को कैसे दर्शाया जाता है? तो पूर्ण धनात्मक सहसंबंध को +1 से दर्शाया जाता है। वहीं पे पूर्ण ऋणात्मक पूछेगा तो -1 से। नेक्स्ट है दोस्तों, बहुलक किसे कहते हैं, यानी मोड किसे कहते हैं। इंग्लिश में बहुलक को मोड कहते हैं। तो बहुलक किसे कहते हैं, जो संख्या बार बार जिस संख्या की आवृत्ति हो, जिस चीज की आवृत्ति हो, तो सांख्यिकी में इसका प्रयोग किया जाता है। तो यह ऑप्शन नंबर ग सही हो जाएगा, उच्च आवृत्ति वाले प्राप्तांक को, उच्च आवृत्ति वाले प्राप्तांक को हम क्या कहते हैं, बहुलक कहते हैं। जैसे 1 2 4 2 5 2 4 2 9, इसमें आपका बहुलक कौन होगा, तो कौन सबसे ज्यादा बार आवृत्ति हुआ है, तो 2 हुआ है, 1 2 3 4 बार, तो यहाँ पे बहुलक कौन हो जाएगा, 2 हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, ए और बी टीमों के प्रदर्शन के मध्य सह संबंध निकाला जा रहा हो, जिसमें ए का प्रदर्शन बढ़ रहा हो और बी का घट रहा हो, तो सह संबंध कैसा आएगा, तो एक का बढ़ रहा है, एक का घट रहा है, तो माइनस प्लस जहां हो जाएंगे वहां माइनस ही होगा, यहाँ पे आपका हो जाएगा ऋणात्मक। ठीक है, सह संबंध कैसा होगा, वहां ऋणात्मक होगा।
नेक्स्ट है दोस्तों कि निम्न में से बाह्य बल कौन सा है? तो दोस्तों बल दो प्रकार का होता है, आंतरिक बल और बाह्य बल। आंतरिक बल हमेशा मांसपेशीय बल होता है, ठीक है, और बाह्य बल क्या होता है? जैसे घर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, हवा का प्रतिरोध, ये क्या हुआ? बाह्य बल होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन को आंसर कौन सही हो जाएगा बाह्य बल में? तो आपका घर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल, ये दोनों बाह्य बल हैं। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर घ यानी ख और ग दोनों सही हैं, ठीक है। आंतरिक बल क्या है? मांसपेशीय बल। जैसे हमने किसी बॉल को थ्रो किया तो थ्रो किस बल से कर रहे हैं? मांसपेशीय बल से। अगर हम बॉल को थ्रो करते हैं और बॉल जा करके कुछ समय बाद लुढ़कने के बाद रुक जाता है, तो किस कारण से रुकता है? वह घर्षण बल, गुरुत्वाकर्षण बल एंड हवा का प्रतिरोध के कारण रुकता है, यानी बाह्य बल के कारण वह रुक जाता है। नेक्स्ट है, महान वैज्ञानिक गैलीलियो प्रसिद्ध है। किस लिए प्रसिद्ध है दोस्तों? तो महान वैज्ञानिक गैलीलियो जड़त्व के नियम के कारण प्रसिद्ध हैं, ठीक है। किस कारण प्रसिद्ध है? जड़त्व के नियम के कारण प्रसिद्ध हैं। जैसे कि जो न्यूटन ने तीन नियम दिया, पहला जड़त्व का नियम, दूसरा संवेग या त्वरण का नियम, तीसरा क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। तो जड़त्व के नियम को जड़त्व का नियम, जड़ता का नियम, अकर्मण्यता का नियम, लॉ ऑफ इनर्शिया, गैलीलियो का नियम, इतने नामों से जाना जाता है। जैसे कि मैं गति के नियम के सिद्धांतों के बारे में जिस वीडियो को मैं पूरी डिटेल में समझाया हुआ है, तो इस प्रकार जड़त्व के नियम को गैलीलियो का नियम भी कहा जाता है। इसलिए गैलीलियो जो है, महान वैज्ञानिक गैलीलियो ने जड़त्व के नियम के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, आर्थोलॉजी नामक विज्ञान संबंधित है। तो दोस्तों आर्थोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? जोड़ों का। तो जोड़ों के अध्ययन को हम कहते हैं आर्थोलॉजी। एंड हड्डियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? ऑस्टियोलॉजी। मांसपेशियों के अध्ययन को क्या कहते हैं? मायोलॉजी। रक्त के अध्ययन को सेरोलॉजी। नेक्स्ट है, न्यूटन के नियमों को किस नाम से जाना जाता है? तो न्यूटन के नियमों को गति का नियम के नाम से जाना जाता है। और इन्होंने गति के तीन नियम दिया, जड़त्व का नियम, त्वरण का नियम और क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। नेक्स्ट है, लचकता को खेल प्रशिक्षण के सिद्धांतों के आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? तो दोस्तों जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है, लचकता होती है, उसको दो भागों में बांटा गया है, जो फ्लेक्सिबिलिटी होती है उसको दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन से दो भाग? Active flexibility and passive flexibility. Active flexibility में गति की मात्रा यानी रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि स्वयं द्वारा बिना किसी व्यक्ति वस्तु की सहायता से बढ़ाते हैं। जैसे इसमें ज़्यादातर स्ट्रेचिंग, जोड़ों को स्ट्रेच किया जाता है। एंड दूसरा होता है पैसिव फ्लेक्सिबिलिटी। इसमें गति की मात्रा यानी रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि किसी व्यक्ति या वस्तु की सहायता से बढ़ाया जाता है। जिसमें से आपको जो एक्टिव फ्लेक्सिबिलिटी है वो दो प्रकार का होता है, स्टैटिक एंड डायनामिक। स्टैटिक यानी कि स्थिर अवस्था में गति की मात्रा में वृद्धि की जाए में जो सहायता करे, जैसे खड़े होकर, बैठकर, लेटकर स्ट्रेच करने वाले व्यायाम, तो स्टैटिक में सभी योगासन आपका आ जाता है। डायनामिक फ्लेक्सिबिलिटी में क्या होता है कि गति की अवस्था की मात्रा यानी रेंज ऑफ मूवमेंट में वृद्धि गति की अवस्था में किया जाता है। ठीक है, गति की अवस्था में जो रेंज ऑफ मूवमेंट में गति की मात्रा में वृद्धि में सहायता करे, जैसे दौड़ व कूद में इनका प्रयोग होता है। जितनी भी जिम्नास्टिक गतिविधियां हैं वो सब डायनेमिक में आ जाएंगी। तो इस प्रकार जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो दो प्रकार की है, एक्टिव एंड पैसिव। नेक्स्ट है दोस्तों, एक गज में कितने मीटर होती हैं? तो ऐसा भी क्वेश्चन पूछ सकता है, सभी को आपको याद रखना है। तो एक गज में 0.914 मीटर होता है। अब पूछा जाएगा कि एक फुट में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो एक फुट में 30 सेंटीमीटर होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, विस्फोटक शक्ति में विस्फोटक का क्या अर्थ है? तो दोस्तों जो विस्फोटक शक्ति होता है वह शक्ति और गति का समन्वय होता है। किसका? विस्फोटक शक्ति जो होता है वह शक्ति प्लस गति का समन्वय होता है। तो शक्ति तो हो ही गया इसका मतलब, तो विस्फोटक शब्द का क्या हो जाएगा? गति हो जाएगा अर्थ। ठीक है, तो विस्फोटक शक्ति में विस्फोटक का क्या अर्थ हो जाएगा? तो चाल यानी गति हो जाएगा। विस्फोटक शक्ति बना है शक्ति और गति से मिलकर। नेक्स्ट है, सर्किट ट्रेनिंग से विकसित होती है। तो दोस्तों सर्किट ट्रेनिंग से स्ट्रेंथ एंड्योरेंस यानी शक्ति सहनशीलता विकसित होती है। तो यहाँ पे स्ट्रेंथ का ये पार्ट है, एक स्ट्रेंथ को डेवलप करता है, मांसपेशी शक्ति को। तो यहाँ पे एक साथ स्ट्रेंथ एंड्योरेंस नहीं दिया है, तो यहाँ पे आपका शक्ति सही हो जाएगा, क्योंकि यह डेवलप वास्तव में ये डेवलप क्या करता है? स्ट्रेंथ एंड्योरेंस को, शक्ति सहनशीलता को डेवलप करता है। कौन?
सर्किट ट्रेनिंग। सर्किट ट्रेनिंग क्या होता है? एक गोलाकार प्रशिक्षण होता है, जैसे कि 10 से 12 अलग अलग प्रशिक्षण कराए जाते हैं गोलाकार रूप से, ठीक है, ऐसे करके किया जाता है। तो इसमें क्या होता है, अलग अलग प्रकार के प्रशिक्षण कराए जाते हैं, इससे स्ट्रेंथ एंड्योरेंस डेवलप होता है। नेक्स्ट है, खेल में चोट लगने के पश्चात प्राथमिक उपचार में किस सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? खेल में चोट लगने के पश्चात प्राथमिक उपचार में किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों प्राथमिक उपचार में प्रथम विधि होता है आपका राइस। कौन सा विधि होता है? राइस विधि। कौन सा विधि होता है? प्राथमिक उपचार में फर्स्ट विधि होता है राइस। राइस का अर्थ होता है, आर से मतलब होता है, आर का मतलब होता है रेस्ट, यानी कि चोटिल भाग को आराम देना। आई से मतलब होता है आइस, यानी चोट वाले भाग पर बर्फ का प्रयोग करना। सी से होता है कंप्रेजन, यानी चोटिल भाग से पहले भाग को हृदय की तरफ वाले भाग की तरफ दबाना। एंड ई से होता है इलेवेशन, यानी चोटिल भाग को हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाना। ये होता है आपका प्रथम उपचार। चोट लगने के पश्चात प्रथम उपचार प्राइस विधि से किया जाता है। लेकिन वर्तमान में यह PRICE के अलावा इसमें पहले क्या था? पहले राइस था, RICE। अब पहले इसके P जुड़ गया है, जुड़ गया है और लास्ट में S जुड़ गया है, यानी प्राइसेस हो गया है। तो यहाँ पे P से तात्पर्य हो गया प्रोटेक्शन, यानी कि चोटिल भाग का बचाव। R से रेस्ट हो गया, I से आइस का प्रयोग, C से कंप्रेजन यानी दबाना, E से एलिवेशन यानी कि हृदय के ऊंचाई से ऊपर उठाना, और S से हो गया सपोर्ट। ठीक है, और इसी को हम बोलते हैं thumb of rule, thumb rule भी इसको बोला जाता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट है, खेल में चोट लगने के पश्चात खिलाड़ी को पुनः पूर्ण प्रशिक्षण क्षमताओं के साथ मैदान में वापसी के लिए जो चिकित्सीय प्रक्रिया अपनाई जाती है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों उसे क्या कहते हैं? उसको कहते हैं पुनः स्थापना यानी कि पुनर्वास। पुनः स्थापना यानी कि पुनर्वास, जिसे इंग्लिश में बोलेंगे रिहेबिलिटेशन प्रोसेस। तो पुनर्वास होता क्या है? तो ये आपको स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि खेल में चोट लगने के पश्चात उसे पुनः पूर्व अवस्था में यानी पहले की स्थिति में लाना, यानी कि इसका उद्देश्य होता है पुनः खेल ट्रेनिंग एवं प्रतियोगिता के भाग लेने के लिए शीघ्रता से वापस लाना, यानी तो पुनर्वास की दोस्तों तीन विधियां होती हैं। एक व्यायाम विधियां यानी करेक्टिव एक्सरसाइज, दूसरा मनोवैज्ञानिक प्रशिक्षण विधियां यानी कि उसका उत्साह बढ़ाया जाता है, तीसरा चिकित्सा विधियां। चिकित्सा विधि के अंतर्गत कई विधियां आती हैं जैसे कि हाइड्रोथेरेपी, क्रायोथेरेपी, इलेक्ट्रोथेरेपी, सारी चीज। तो तीन विधियां आती हैं। तो तीन विधियां में ही जो कोई एक ऑप्शन रहेगा तो वही आपका करेक्ट रहेगा जब पुनर्वास की विधियां पूछेगा तो। नेक्स्ट, वे साधन व प्रक्रिया जिससे खिलाड़ी की क्षमता व प्रदर्शन में सुधार होता है तो वो क्या कहलाता है? तो दोस्तों जिसमें क्षमता और वह साधन और प्रक्रिया जिसमें खिलाड़ी की क्षमता और सुधार में प्रदर्शन में सुधार होता है तो वो कहलाता है एर्गोजेनिक एड्स। क्या कहलाता है? Ergogenic aids. Doping जो होता है वो गलत तरीके से मादक पदार्थों को लिया जाता है क्षमता और प्रदर्शन बढ़ाने के लिए, लेकिन एर्गोजेनिक क्या होता है कि वे पदार्थ या साधन व प्रक्रिया जिससे खिलाड़ी की क्षमता व प्रदर्शन में सुधार लाता है वो एर्गोजेनिक एड्स कहलाता है। इसके अंतर्गत दोस्तों एर्गोजेनिक एड्स के अंतर्गत वैज्ञानिकों ने पेशी प्रभाव साधन एर्गोजेनिक एड्स को मुख्यतः 5 भागों में डिवाइड किया है। न्यूट्रिशनल एड यानी पोषण साध्य, फिजियोलॉजिकल एड्स यानी कि शरीर क्रियात्मक साध्य, साइकोलॉजिकल एड्स यानी मनोवैज्ञानिक साध्य, मैकेनिकल एड्स यानी यांत्रिक साध्य, फार्माकोलॉजिकल एड्स यानी औषधि साध्य। न्यूट्रिशनल साध्य में आपका जैसे कि कार्बोहाइड्रेट लोडिंग, प्रोटीन, अमीनो अम्ल, विटामिन, खनिज लवण, sodium bicarbonate, dietary supplement, sports drink, caffeine, ये सब आता है। ये आपको खिलाड़ी की क्षमता और प्रदर्शन में सुधार करने के लिए होता है। और फिजियोलॉजिकल एड्स में जैसे कि ऊंचाई पर प्रशिक्षण, ये भी तो ऊंचाई पर प्रशिक्षण करेंगे तो आपका शरीर जो है मजबूत होगा, आपके खिलाड़ी की क्षमता प्रदर्शन में सुधार होगा। एंड ब्लड डोपिंग, हर्बल दवाइयाँ, फिजियोथेरेपी, खेल मालिश, sauna bath, warm up, acupuncture, acupuncture में तंत्रिकाओं को तत्पर किया जाता है, EPO, conditioning, ये सभी चीज़ें अपनाई जाती हैं। और मनोवैज्ञानिक साधन यानी कि साइकोलॉजिकल एड्स में जो समाज द्वारा, ऑडियंस द्वारा उसके उत्साह को बढ़ाया जाता है, जैसे चीयर्स करना या ताली बजाना, हिप्नोसिस सम्मोहन करना, सलाह देना, रिहर्सल, इमेजरी, मोटिवेशन, संगीत, ये सभी चीज़ें आ जाएंगी। यांत्रिक साधन में यानी मैकेनिकल एड्स में जैसे कि स्पोर्ट्स शूज कैसा हो, ड्रेस कैसा हो, swimming pool, swimming suit, water प्रशिक्षण, running shoes, parachute, high altitude प्रशिक्षण, एक्वा प्रशिक्षण, पानी के अंदर ट्रेडमिल, मतलब जो उपकरण आ जाते हैं तो वो उसका गुणवत्ता अच्छा होगा तो आपकी क्षमता प्रदर्शन में सुधार होगा। ये सभी चीज़ें आते हैं। और औषधि यानी कि फार्माकोलॉजिकल में आपका amphetamine, anabolic steroid, beta blocker, caffeine, protein supplements, sodium bicarbonate, ये सभी चीज़ें आती हैं।
नेक्स्ट है, खेल के मैदान में अचानक से लिगामेंट का अपनी एक अधिकतम सीमा से अधिक खिंच जाने से उसके तंतु का टूट जाना क्या कहलाता है? तो इस क्वेश्चन के को मैंने बहुत सारे वीडियो में बार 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 एक्सप्लेन किया है। तो लिगामेंट के अधिक सीमा तक खिंच जाने को हम कहते हैं स्प्रेन यानी कि मोच, और वहीं टेंडन या मांसपेशी की अधिक सीमा तक खिंच जाने को क्या कहेंगे? स्ट्रेन यानी कि खिंचाव कहेंगे। जैसे कि मैंने बताया है बार बार कि जो हमारा लिगामेंट होता है दो हड्डियों को जोड़ों पर जोड़ता है, और यहाँ के चोट को हम स्प्रेन यानी मोच कहेंगे। और जो टेंडन होता है वो मांसपेशियों को हड्डियों से जोड़ता है, और टेंडन मांसपेशी में जो अधिक खिंचाव आ जाएगा उसको हम स्ट्रेन यानी खिंचाव कहेंगे। नेक्स्ट है, किसका सूत्र है यह? Sigma d square upon n, यह किसका सूत्र है? तो दोस्तों यह प्रमाप विचलन का सूत्र है। किसका है? प्रमाप विचलन का सूत्र है। ये आपका सांख्यिकी स्टैटिस्टिक्स से क्वेश्चन है। नेक्स्ट आई किसको दर्शाता है? जैसे कि आप सांख्यिकी हल किए होंगे केंद्रीय प्रवृत्ति के माप, तो आप जानते होंगे कि आई को किससे प्रदर्शित किया जाता है। यह वर्गांतर के आकार को दर्शाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, बहुलक को किससे चिन्हित किया जाता है? तो बहुलक को जेड से चिन्हित किया जाता है। अगर माध्य पूछेगा यानी कि मीड, तो उसको ए से चिन्हित किया जाता है, और माध्यिका यानी मीडियन पूछेगा तो उसको एम से चिन्हित किया जाता है, अब बहुलक को जेड से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 3 4 5 5 5 यानी जो संख्या दिया गया है उपरोक्त तालिका में बहुलक कौन सी संख्या है? बहुलक का मतलब जिसकी बार बार आवृत्ति हो, तो इसमें कौन सी संख्या ऐसा है जिसकी बार बार आवृत्ति हुआ है? तो इसमें जो है आपका 5 जो है बार बार आवृत्ति हुआ है, 1 2 3 बार, ठीक है। तो यहाँ पे 5 जो है आपका बहुलक हो जाएगा। नेक्स्ट दोस्तों, ऊपर फेंकी गई गेंद नीचे वापस क्यों आती है? जैसे कि इसी प्रक्रिया द्वारा तो न्यूटन ने खोज किया, ठीक है, इसी प्रक्रिया द्वारा ही न्यूटन ने गति के 3 नियमों का खोज किया कि आखिर में हम कोई वस्तु ऊपर फेंकते हैं तो नीचे क्यों आता है। तो एक बार वो बैठे थे इसी तरह और एकाएक नीचे चाकू रखा गया था, ऊपर से सेब का जो फल है, सेब है, वो टूटा और डायरेक्ट नीचे आया और वो चाकू पर पड़ा और दो टुकड़ा हो गया। और उसी समय न्यूटन के मन में विचार आया कि आखिर ये सेब टूटा डाली से तो नीचे ही क्यों आया, ऊपर क्यों नहीं गया? तो उसी से इन्होंने खोज किया कि आखिर में ये नीचे गुरुत्वाकर्षण बल के कारण आया, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण आया। तो ऊपर फेंकी गई कोई वस्तु जो है ऊपर ना जा करके वापस धरती पर क्यों आती है? तो वापस धरती पर क्यों आती है? तो वह गुरुत्वाकर्षण बल के कारण, ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण आता है। गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है? पृथ्वी द्वारा किसी वस्तु को अपनी ओर खींचने या आकर्षित करने के दौरान लगने वाला बल गुरुत्वाकर्षण बल कहलाता है। इस बल को हम वस्तु का भार कहते हैं। दोस्तों जहां पे वस्तु का समस्त भार कार्य करता है वहां पे गुरुत्वाकर्षण बल होता है। गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा उत्पन्न होने वाले त्वरण को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है W बराबर F गुणे D, यह किसका सूत्र है? तो दोस्तों यह कार्य का सूत्र है। नेक्स्ट है निम्न में से क्षितिज के समानांतर तल कौन सा है? क्षितिज के समानांतर तल कौन सा है? तो यहाँ पे आपका कौन सा आंसर सही हो जाएगा? क्षितिज के समानांतर तल। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल की बात कर रहा है, ठीक है, तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल तल होगा यानी प्लेन होगा। हॉरिजॉन्टल प्लेन करता क्या है? यह शरीर को ऊपर नीचे भागों में बांटता है, यह शरीर को ऊपर नीचे भागों में बांटता है। दोस्तों जैसे कि जो हमारा प्लेन यानी तल होता है तीन प्रकार का होता है, सेजिटल, फ्रंटल, हॉरिजॉन्टल। जो सेजिटल प्लेन होता है उसको लेटरल या मीडियल प्लेन भी कहते हैं। यह शरीर को दाएं बाएं भागों में बांटता है सेजिटल प्लेन, और गति जो है आगे पीछे होता है यानी फ्लेक्शन एक्सटेंशन मूवमेंट होता है। दूसरा जो फ्रंटल प्लेन होता है उसको क्रोनल या एंटीरियर पोस्टीरियर प्लेन कहते हैं। फ्रंटल प्लेन जो है शरीर को आगे पीछे भागों में बांटता है और गति जो है दाएं बाएं होता है यानी एबडक्शन एडक्शन होता है मूवमेंट। और तीसरा होता है आपका हॉरिजॉन्टल प्लेन यानी ट्रांसवर्स प्लेन भी इसको बोला जाता है। यह शरीर को ऊपर नीचे भागों में बांटता है। सभी प्रकार के रोटेशनल एंड एलिवेशन यानी घूर्णी और चक्रीय गतियां इसमें होती हैं, यानी सभी सरकमडक्शन मूवमेंट होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि न्यूटन के तीसरे नियम को क्या कहते हैं? तो न्यूटन के तीसरे नियम को क्या कहते हैं? न्यूटन के तीसरे नियम को हम कहते हैं क्रिया प्रतिक्रिया का नियम। इस नियम के अनुसार किसी वस्तु पर जितना बल लगाया जाता है उतना ही बल वस्तु हम पर भी लगाती है। जैसे तैराक द्वारा पानी में आगे बढ़ना, जैसे वॉकिंग यानी पैदल चलना, जैसे बंदूक चलने पर पीछे गिर जाना, जैसे गेंदों का ड्रिबलिंग करना, बाल को दीवार पर फेंकना, ऊंची कूद में खिलाड़ी द्वारा नम सतह की जगह ठोस सतह का चयन करना, ये सभी क्रियाएं आ जाएंगी।
नेक्स्ट है, निम्न में से आइसोमेट्रिक अभ्यास किसे कहते हैं? तो दोस्तों आइसोमेट्रिक अभ्यास किसे कहेंगे? क्वेश्चन का आंसर सही दीजिए, क्योंकि कई बार एक क्वेश्चन रिपीट हो गया, बार बार आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। तो यहाँ पे ऑप्शन दिया है कि जिसमें मांसपेशी की लंबाई छोटी होती है, जिसमें मांसपेशी की लंबाई एक समान रहे। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा, जिसमें मांसपेशी की लंबाई एक समान रहे उसे कहेंगे आइसोमेट्रिक अभ्यास। आइसोमेट्रिक का शाब्दिक अर्थ होगा आइसो मतलब सेम, मेट्रिक मतलब लंबाई, यानी सेम लंबाई। जिसमें जैसे कि दोस्तों स्ट्रेंथ यानी शक्ति को डेवलप करने की तीन विधियां हैं, आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। आइसोटोनिक जो होता है, आइसोमेट्रिक जो होता है, इसका अर्थ है सेम लंबाई, यानी इसकी आविष्कार किया था हेटिंगल मूलर ने 1954 में। इसमें कोई प्रत्यक्ष गति नहीं होती है, लंबाई सेम होती है, कार्य होता दिखाई नहीं देता है, पेशियों की लंबाई सेम होती है, कोई परिवर्तन नहीं होता है, जैसे दीवार को धक्का मारना, यह स्थिर अवस्था में स्टैटिक होता है। और जो आइसोटोनिक होता है इसकी खोज ली डोने ने 1953 में किया था। आइसोटोनिक का अर्थ होता है आइसो मतलब सेम, टोनिक मतलब तनाव, सेम तनाव होता है लेकिन पेशियों की लंबाई घटती बढ़ती है और प्रत्यक्ष गति होता हुआ दिखाई देता है। और आइसोटोनिक जो है शक्ति को डेवलप करने की, प्राप्त करने की सर्वोत्तम विधि होता है, जैसे कैलिस्थेनिक व्यायाम, एक ही स्थान पर दौड़ना, भार प्रशिक्षण, मेडिसिन बॉल थ्रो, डंबल अभ्यास, ये सभी आएंगे आपका आइसोटोनिक में। तीसरा होता है आइसोकाइनेटिक, जिसकी खोज जेम्स पेरिन ने 1968 में किया था। आइसोकाइनेटिक का मतलब होता है आइसो मतलब सेम, काइनेटिक मतलब गति, यानी सेम गति। यह मशीनों की सहायता से किया जाता है। ज्यादातर इसका प्रयोग पानी वाले खेलों में जैसे कि रोइंग, नाव खेलना, तैरना आदि में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अभ्यास के थकान के पश्चात एक खिलाड़ी निश्चित समय के लिए आराम करता है, जिसमें खर्च हुई ऊर्जा की पुनः प्राप्ति होती है, इस समय या काल को क्या कहते हैं? तो दोस्तों यदि आप थकान अभ्यास करने के बाद थक गए हैं, थक जाने के बाद निश्चित समय के लिए आराम करते हैं, तो उस पुनः प्राप्ति के काल को हम कहते हैं क्षतिपूर्ति काल। क्या कहते हैं उसको हम? क्षतिपूर्ति काल, रिकवरी पीरियड कहते हैं, ठीक है, क्षतिपूर्ति काल, ठीक है। नेक्स्ट है, खेल प्रशिक्षण के दौरान प्रशिक्षण का भार किस रूप में दिया जाना चाहिए? तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है, एक समान नो, कम से ज्यादा न हो, ज्यादा से कम, ये भी तो ऑप्शन ही नहीं है, पता नहीं किस प्रकार से दिया है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी आपका करेक्ट हो जाएगा, सामान्य से जटिल, यानी कि खेल प्रशिक्षण में के दौरान प्रशिक्षण भार का होना बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है आपको उसके परफॉर्मेंस को बढ़ाने के लिए, उसके लक्ष्य को पाने के लिए, जो प्रतियोगिता के लक्ष्य होता है उसको पाने के लिए प्रशिक्षण भार का देना बहुत आवश्यक होता है। बिना प्रशिक्षण भार के उसको डेवलप किया ही नहीं जा सकता। जितना सामान्य तौर पर आप प्रशिक्षण दे रहे हैं उससे थोड़ा ज़्यादा देंगे तो सामान्य से जटिल आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से शक्ति को विकसित करने की विधि कौन सी है दोस्तों? तो शक्ति को विकसित करने की विधि है आइसोटोनिक, आइसोमेट्रिक, आइसोकाइनेटिक। तो इसमें आपका कौन सा हो जाएगा? आइसोटोनिक मेथड, ठीक है। नेक्स्ट है, जल चिकित्सा विधि से बर्फ का, जिस चिकित्सा विधि से बर्फ का प्रयोग किया जाता है उसे क्या कहते हैं? तो दोस्तों बर्फ का प्रयोग करने वाले चिकित्सा विधि को हम कहते हैं क्रायोथेरेपी। नेक्स्ट है, जल के माध्यम से किया गया उपचार क्या कहलाता है? तो हाइड्रोथेरेपी कहलाता है। नेक्स्ट है, फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किस देश में किया गया? तो फर्स्ट एड शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम इंग्लैंड के सेंट जॉन एम्बुलेंस एसोसिएशन द्वारा 1879 में किया गया। नेक्स्ट है, चोट लगने के पश्चात पुनः स्थापन प्रक्रिया में अभ्यास कराए जाते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो उन्हें करेक्टिव एक्सरसाइज यानी उपचारात्मक विषयक अभ्यास कहा जाता है। ये सामान्य और विशिष्ट दो प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सही है? यहाँ पे तो ऑप्शन ही मिट गया है, दिया ही नहीं है, तो इसको छोड़ते हैं। नेक्स्ट है, सभी प्राप्तांकों के जोड़ को कुल प्राप्तांकों से भाग दिया जाए तो क्या आएगा? तो दोस्तों यह होता है आपका माध्य, ठीक है। कुल प्राप्तांकों की संख्या को जोड़ दिया जाता है और उसके कुल प्राप्तांकों से भाग दे दिया जाता है, तो वहां पे माध्य ज्ञात यानी मीड ज्ञात होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसका सूत्र है क्या कि n sigma x y minus sigma x E y upon n sigma x y minus sigma x square and n sigma y square minus sigma y square, यह किसका सूत्र है? तो यह दोस्तों सूत्र है आपका सहसंबंध यानी कोरिलेशन का, यह सांख्यिकी से रिलेटेड क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, आवृत्ति तालिका में कुल आवृत्तियों को किससे दर्शाया जाता है? तो कुल आवृत्तियों को किससे दर्शाया जाता है? तो हमेशा n से दर्शाया जाता है। आपने केंद्रीय प्रवृत्ति के माप को पढ़ा होगा तो वहां पे जो आवृत्ति होता है हमेशा आपने n से दर्शाया होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको समझ में आए होंगे। जो भी क्वेश्चन में डाउट होगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और मैं डाउट पूरी क्लियर करने की पूरी कोशिश करूंगी। और ऐसे ही वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।